नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, जो हमारा ये चार आईसी का बोर्ड है, मैं आज आपको इसकी वायरिंग बताऊंगा कि वायरिंग कैसे कर सकते हैं, इसके अंदर कौन सा transformer लगा सकते हैं और इसके अंदर बीस पचास आईसी आप जो है सब woofer पे यूज कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो यहाँ पर देखिए, इसकी वायरिंग मैं सिंपल तरीके से बताऊँगा, जो आपको बहुत ही आसान तरीके से जो है इसकी वायरिंग समझ में आ जाए। सबसे पहले बात करते हैं कि यहाँ पर आपको ती-, चारों ही बीस तीस की आईसी मिलती है, देखिए, लेकिन आईसी जो है वो ओरिजिनल लगी हुई है ट्रेंगल की। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि जो सब woofer की, यहाँ पर ब्रिज में आईसी होती है, ये देखिए मैं ब्रिज दिखा देता हूँ किस तरीके से बना हुआ होता है। देखिए जो हमारा जो चार नंबर का पिन होता है वो होता है हमारा स्पीकर वायर। आप देखिए जो बीस पचास और बीस तीस की आईसी होती है, वहाँ पर चार नंबर की जो पिन होती है वो स्पीकर वायर होती है, और जो इसका दूसरा पॉइंट होता है वो होता है हमारा ग्राउंडिंग पॉइंट। तो यहाँ पर देखिए ये आईसी दोनों ब्रिज है। तो यहाँ पर देखिए चार नंबर का प्रिंट देखिए सीधा यहाँ पर देखिए कनेक्टर पे आ रहा है दो वाले पे, फिर यहाँ से एक चार नंबर का पिन देखिए सीधा यहाँ पर दो नंबर के कनेक्टर पे। तो यहाँ पर ये आईसी जो है वो ब्रिज करी गई है और ये हो गई हमारी सैटेलाइट की। तो यहाँ पर आप बीस पचास की आईसी लगा सकते हैं। और यहाँ पर जो आपको transformer यूज करना है वो करना है बारह जीरो बारह तीन एम्पियर, क्योंकि तीन एम्पियर में बहुत बढ़िया बोर्ड ये काम करता है। आप चाहे तो यहाँ पर पाँच एम्पियर का भी transformer लगा सकते हैं, वो भी बढ़िया वर्क करता है, क्योंकि दो बीस पचास हो जाएगी तो उसको भी आउटपुट सही मिलती है, और जो दो बीस तीस हो जाएंगे सैटेलाइट वाली उसको भी ऑडियो सही मिलती है। तो transformer की बात होगी दोस्तों, ये जो यहाँ पर लिखा है एस पी, एस पी का मतलब हुआ हमारी जो छोटे वाले स्पीकर होते हैं तीन इंची के, जो सैटेलाइट होती है, तो ये कनेक्टर उसका दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए बीच वाला जो प्रिंट है वो हमारा ग्राउंडिंग है, और ये हो गया लेफ्ट और राइट। तो हमारे दो चैनल है, तो दो चैनल होते हैं इसमें। यहाँ पर आप इसको फोर भी बना सकते हैं शॉर्टिंग करके, यानी कि एक, एक लेफ्ट के अंदर दो स्पीकर, एक राइट के अंदर दो स्पीकर, इस तरीके से आप इसको चला सकते हैं। ये वाली जो वायर हो गई ये आपकी वॉल्यूम की वायर हो गई। जो मैंने बहुत सारी वीडियो में आपको बताई है कि जो ब्लूटूथ कार्ड की जो हमारी आउटपुट होती है वो पहले जाती है वॉल्यूम पे, वॉल्यूम के बाद फिर यहाँ पर आ जाती है जो हमारी पिन होती है। मैं आगे आपको डायग्राम में भी आपको दिखाऊंगा कि जो यहाँ वाले, क्योंकि इस बोर्ड के अंदर सारे कनेक्शन एकदम बढ़िया हो जाते हैं, लेकिन बहुत से भाई जो इसी कनेक्शन पे आके जो हैं वो अटक जाते हैं कि यहाँ के कनेक्शन कैसे होंगे, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये हमारे सैटेलाइट का हो गया, ये क्लियर हो गया। इस वाले तीन वाले कनेक्टर का मैं सबसे बाद में दिखाऊंगा आपको, जो आपको समझ में आ जाए। अब देखिए ये जो पैंतालीस अट्ठावन आईसी है ये हमारा इन दो आईसीओ के लिए यूज करा गया है, जो हमारी बीस पचास बीस तीस आईसी है, और ये वाला जो पैंतालीस अट्ठावन आईसी है ये हमारा बेस के लिए यूज करा गया है। इसकी पहचान कैसे होती है वो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर दो सौ चौबीस पी एफ़ लगा हुआ होता है इस वाले जो हमारा पैंतालीस अट्ठावन आईसी होता है, ये होता है हमारा बेस के लिए। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पाँच वोल्ट, यानी कि ये हमारा ब्लूटूथ कार्ड की जो सप्लाई होती है पाँच वोल्ट, ये वहाँ के लिए कनेक्टर दिया गया है। ये हो गया हमारा बेस वॉल्यूम। अब बेस वॉल्यूम की पहचान कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर ये हो गया हमारा, देखिए ये हमारा, ये हो गया हमारा ग्राउंडिंग पॉइंट। तो यहाँ पर देखिए ये शॉर्टिंग यहाँ से यहाँ, हाँ ये हो गया हमारा ग्राउंडिंग वाला पॉइंट। ये देखिए ये बीच वाला ग्राउंडिंग हो गया, फिर ये वाला हमारा हो गया आईसी आईसी के लिए, और ये लो हो गया हमारा इन, यानी कि ये वाला प्रिंट जाएगा हमारा वॉल्यूम के पिन नंबर वन, फिर पिन नंबर टू, फिर हमारा ग्राउंडिंग। ये इस तरीके से इसकी ये वायरिंग हो गई। ये हो गया हमारा सब वूफर का कनेक्टर। देखिए सब वूफर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हमारे वूफर का कनेक्टर लगेगा। अब बहुत से भाई का कमेंट आता है कि यहाँ पर सर जो वूफर है वो कितने ओम का, कितने इंच का और कितने वाट का हम लगा सकते हैं। तो देखिए अभी यहाँ पर यहाँ पर बीस तीस आईसी लगी हुई है, तो अभी तो आप इस पर यूज कर सकते हो। आठ ओम, आठ ओम का स्पीकर लगाना है आपको। देखिए कभी भी ब्रिज में अगर आईसी होगी तो आपको आठ ओम का ही स्पीकर लगाना, चार का नहीं लगाना। तो आठ ओम का स्पीकर लगाना है आपको। और यहाँ पर अभी आप कम से कम पैंतीस वाट का बूफर लगा सकते हो, इंच चाहे कितना भी हो लेकिन पैंतीस वाट और आठ ओम का बूफर लगा सकते हो। और यहाँ पर अगर आप बीस पचास लगा दोगे तो यहाँ पर आपको लगाना है आठ ओम पचास वाट का बूफर। तो ये भी दोस्तों क्लियर हो गया। अब आ जाते हैं इस वाले कनेक्शन के ऊपर, ये कनेक्शन कैसे होंगे। तो मैंने वैसे हर वीडियो में बताया हुआ है, लेकिन मैं इस वीडियो के अंदर भी आपको बता देता हूँ जिससे कि आपको आसान तरीके से समझ में आ जाए। तो मैं डायग्राम बनाता हूँ और डायग्राम बना के आपको दिखाता हूँ इस वाले की वायरिंग जो कैसे होगी। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम हमारा कुछ इस तरीके से होता है। तो यहाँ पर देखिए डबल वॉल्यूम होता है हमारा, लेफ्ट और राइट होता है। तो यहाँ पर देखिए जो लास्ट की दोनों पिन है वो तो हमें शॉर्ट कर देनी है क्योंकि ये ग्राउंडिंग हो गई। अब देखिए इसके अंदर छः सिक्स पिन है, किस तरीके से वायरिंग करनी है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए सिक्स पिन है ये, तो ये वाला दोनों पिन, दोनों पिन आपने ज्वाइंट कर दिया, तो ये तो हो गया आपका ग्राउंडिंग यानी कि जी। ठीक है दोस्तों, ये इस तरीके से मैंने पकड़ा हुआ है। और यहाँ पर ये वाले हमारे दोनों वायर हो गए लेफ्ट और राइट। तो ये हो गया हमारा ब्लूटूथ कार्ड, जो हमारी पाँच वोल्ट की किट होती है, ये ब्लूटूथ कार्ड की किट हो गई। तो जो उसके ब्लूटूथ कार्ड के अंदर जो आउटपुट निकलता है लेफ्ट और राइट, वो जाएगा वॉल्यूम के पिन नंबर वन, और फिर इसका जो ये हो गया ग्राउंडिंग। तो आपने ब्लूटूथ कार्ड में देखा होगा तीन पिन होती है, लेफ्ट होती है, राइट होती है और ग्राउंड होता है। तो ब्लूटूथ कार्ड पे लिखा हुआ होता है आउटपुट, तो आउटपुट जाएगी आपकी वॉल्यूम के पिन नंबर वन पे।
और यहाँ से अब देखिए दो पिन हो गई, ये बीच वाली दोनों पिनें हैं, ये हो गया लेफ्ट, ये हो गया राइट। अब देखिए यहाँ पर जो ये तीन पिन बनी है ये जाएगी आपकी इस वाले कनेक्टर के ऊपर, जो ये मैंने कनेक्टर दिखाया है। तो यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो बढ़िया काम करेगा। और बहुत से भाई यहाँ पर चाहते हैं कि एक ट्रेबल का वॉल्यूम लगाएं, क्योंकि बहुत से भाइयों को दिक्कत होती है, क्योंकि देखिए बेस वॉल्यूम तो इसमें होता है लेकिन यहाँ पर ट्रेबल नहीं होता। तो ट्रेबल को कैसे लगा सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए आपको इस तरीके से एक वॉल्यूम लेना है। ये वॉल्यूम हो गया हमारा सिक्स पिन का, ये देखिए सिक्स पिन का वॉल्यूम हो गया। ये दोनों पिन हमने शॉर्ट कर दी, तो ये तो हो गया हमारा ग्राउंडिंग पे आ गया इस तरीके से। ये ग्राउंडिंग पे हमने वॉल्यूम के लगा दिया। अब बची हमारी बीच वाली पिनें दोनों, आगे वाली नहीं छेड़नी, ये छोड़ देनी है हमें, ये वाली पिनें हमें छोड़ देनी है, ठीक है। और अब देखिए ये वाला वायर हमें यहाँ और ये वाला वायर सीधा हमें ये यहाँ पर इस तरीके से हम जोड़ देना है। लेकिन यहाँ पर क्या करेंगे हम, यहाँ पर सीरीज में लगाएंगे 104 पी एफ, 104 और 104 सीरीज में पीएफ लगाएंगे। तो ये पीएफ हो गया हमारा और ये पीएफ हो गया। वोल्टेज आप कितनी भी लगा सकते हैं, 50 वोल्ट, 100 वोल्ट, 150 वोल्ट, वो सब काम करेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से बनाया जाता है ट्रेबल। सिर्फ आपको बीच वाली पिन के ऊपर पीएफ लगाना है सीरीज में और ऑडियो पे कनेक्शन कर देने हैं, और जो ग्राउंड है वो यहाँ लगा है ग्राउंडिंग पे, तो ट्रेबल भी बन जाता है। क्योंकि बहुत से भाइयों को कमेंट आता है कि सर ट्रेबल कैसे बनाया जाता है, तो ट्रेबल बहुत ही आसान होता है। बस सीरीज के अंदर दो पीएफ लगा के ऑडियो आउट पे कनेक्शन कर दिए जाते हैं वॉल्यूम के, बीच वाली पिन पे, और ग्राउंडिंग ग्राउंडिंग पे लगा दिया जाता है, तो ट्रेबल कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरीके से हम दोस्तों इस बोर्ड की पूरी कंप्लीट वायरिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।